गुड आफ्टरनून स्टूडेंट्स, मैं Suman YouTube channel India old age में आपका स्वागत करती हूँ। देखिएगा स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम मगध साम्राज्य के प्रारंभिक राजवंशों के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिएगा, ये वीडियो देखने से पहले मैं आपको बता देती हूँ कि हमने मगध महाजनपद के बारे में, सोलह महाजनपदों के बारे में, इतिहास किसे कहते हैं के बारे में आदि वीडियोस देख लिए हैं। यदि आप लोगों ने हमारे YouTube channel India old age को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो आप YouTube channel India old age को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, ताकि आपको नए नए नोटिफिकेशन मिल सके और इतिहास से संबंधित जानकारी आप प्राप्त कर सको। ठीक है, तो देखिएगा, हम पढ़ते हैं मगध साम्राज्य। तो देखिएगा मगध साम्राज्य का उदय। मगध साम्राज्य 600 ईसा पूर्व से 335 ईसा पूर्व, छठी छठी शताब्दी ईसा पूर्व में और उसके बाद उत्तर भारत में जिन राज्यों के मध्य राजनीतिक एकाधिकार के लिए संघर्ष चल रहा था, उनमें मगध, अवंती, वत्स, कोसल ये प्रमुख थे। इसी समय मगध ने अन्य तीन प्रमुख राज्यों पर अपना एकाधिकार स्थापित किया और अपने राज्य को साम्राज्य का स्वरूप प्रदान किया। प्राचीन मगध साम्राज्य में आधुनिक बिहार के दक्षिणी भाग में स्थित पटना तथा गया जिले के क्षेत्र थे। तो ये तो आपका हुआ मगध साम्राज्य का उदय। अब देखिएगा मगध साम्राज्य के जो प्रारंभिक राजवंश है उनका परिचय। मगध पर शासन करने वाला प्राचीनतम ज्ञात राजवंश बृहद्रथ वंश था। महाभारत व पुराणों से पता चलता है कि प्राग ऐतिहासिक काल में चेदिराज वसु के पुत्र बृहद्रथ ने गिरिव्रज को राजधानी बनाकर मगध में स्वतंत्र राज्य स्थापित किया था। अब देखिएगा प्राग ऐतिहासिक काल ये हम पहले पढ़ चुके हैं, ठीक है, तो पहले वाले वीडियोज में देखिएगा। बृहद्रथ द्वारा स्थापित राजवंश को बृहद्रथ वंश कहा जाता है। इस वंश का सबसे प्रतापी शासक जरासंध था, जो बृहद्रथ का पुत्र था। ठीक है, तो बृहद्रथ वंश और बृहद्रथ वंश में का जो प्रारंभिक शासक है वह है बृहद्रथ था। फिर उसका पुत्र आता है जरासंध, जो सबसे प्रतापी शासक था। उसके बाद आता है बिम्बिसार। तो ये 544 ईसा पूर्व से 942 ईसा पूर्व में शासक रहा था। यह है हर्यक वंश का प्रथम शक्तिशाली शासक था। इसे मगध साम्राज्य की महत्ता का वास्तविक संस्थापक माना जाता है। एक क्वेश्चन बन रहा है यहाँ पर, मगध साम्राज्य की महत्ता का वास्तविक जो संस्थापक है वह कौन सा शासक था? हर्यक वंश का शासक बिम्बिसार। इसकी राजधानी गिरिव्रज या राजगृह थी। बिम्बिसार ने ही मगध में पहली बार एक सुदृढ़ शासन व्यवस्था की नींव डाली थी। बिम्बिसार के बाद उसका पुत्र अजातशत्रु, जो चार सौ बानवे से चार सौ साठ ईसा पूर्व तक रहता है, मगध का शासक बना। उसके बाद अजातशत्रु का पुत्र उदयन हर्यक वंश का शासक बना। उदयन ने गंगा तथा सोन नदियों के संगम पर पाटलिपुत्र नामक नगर की स्थापना की और राजगृह से अपनी राजधानी यहाँ स्थानांतरित करी। तो उदयन ने पाटलिपुत्र नामक नगर की स्थापना की और मगध की राजधानी वो अब राजगृह से पाटलिपुत्र ले आया था। इसके अलावा हर्यक वंश के अन्य शासक थे अनुरुद्र, मुंड और नागदशक। तो हमने यहाँ पर दो राजवंशों के बारे में जानकारी प्राप्त की, बृहद्रथ वंश और हर्यक वंश। अब अगला वंश आता है शिशुनाग वंश। तो हर्यक वंश के एक अमात्य शिशुनाग ने हर्यक वंश के अंतिम शासक नागदशक को पदच्युत कर शिशुनाग वंश की नींव डाली। ठीक है, उसने अवंती अथवा वत्स पर अधिकार कर उसे मगध साम्राज्य में सम्मिलित कर लिया था। शिशुनाग के बाद उसका पुत्र कालाशोक मगध का शासक बनता है और उसने पाटलिपुत्र को अपनी राजधानी बनाया। अब देखिएगा जो शिशुनाग वंश है इसकी स्थापना किसने की? शिशुनाग ने। और किसको हटाया? नागदशक को, जो हर्यक वंश का अंतिम शासक था। शिशुनाग के महत्वपूर्ण कार्य क्या थे? अवंती तथा वत्स पर अधिकार किया और मगध साम्राज्य में मिलाया। उसके बाद उसका पुत्र कालाशोक आता है, वह पाटलिपुत्र को अपनी राजधानी बनाता है। कालाशोक के शासनकाल के दसवें वर्ष में वैशाली में द्वितीय बौद्ध संगीति आयोजित की गई तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व में। बौद्ध संगीतियों के बारे में भी हम पहले पढ़ चुके हैं, जिसने बौद्ध संघ में विभेद के उत्पन्न होने के कारण यह दो संप्रदायों में विभाजित हो गया था। बौद्ध संघ है वो प्रथम स्थविर और द्वितीय महासांघिक। तो बौद्ध धर्म है, बौद्ध संघ है वो दो भागों में बंट गए थे। द्वितीय बौद्ध संगीति में प्रथम भाग था वो आपका स्थविर और महासांघिक। ठीक है, तो ये काम होता है कालाशोक के काल में। इस वंश का अंतिम शासक नंदीवर्धन था। ठीक है, शिशुनाग वंश का अंतिम शासक नंदीवर्धन था। महापद्म नंद नामक व्यक्ति ने शिशुनाग वंश का अंत कर नंद वंश की नींव डाली और महापद्म नंद ये शूद्र वर्ण से था। ठीक है, ये भी हम पहले पढ़ चुके हैं। इस वंश का अंतिम शासक घनानंद। तो जो नंदवंश का जो शासक था महापद्म नंद, और उसके बाद आता है घनानंद, वह सिकंदर का समकालीन था। तीन सौ तेईस ईसा पूर्व में चंद्रगुप्त मौर्य ने अपने गुरु चाणक्य की सहायता से घनानंद की हत्या की और मौर्य वंश की नींव डाली। और मौर्य वंश वह सबसे इम्पोर्टेंट चैप्टर है, तो देखिएगा।
मौर्य वंश, चंद्रगुप्त मौर्य। सबसे पहले पढ़ते हैं हम चंद्रगुप्त मौर्य। चंद्रगुप्त मौर्य वह चाणक्य की सहायता से अंतिम नंदवंशीय शासक घनानंद को पराजित करके 25 वर्ष की आयु में अर्थात 322 ईसा पूर्व में मगध के सिंहासन पर आसीन हुआ और मौर्य साम्राज्य की स्थापना की। ब्राह्मण साहित्य चंद्रगुप्त मौर्य को शूद्र कुलोत्पन्न बताते हैं, जबकि बौद्ध और जैन साहित्य उसे क्षत्रिय बताते हैं। विशाखा दत्त कृत जो मुद्रा राक्षस नाटक है उसमें उसके लिए वृसल अर्थात निम्न कुल उपनाम का प्रयोग किया गया है। फिलार्कस, स्ट्रेबो और जस्टिन ने चंद्रगुप्त को सेंड्रोकोटस एरियन और प्लूटार्क ने एंड्रोकोटस कहा है। सर्वप्रथम विलियम जोन्स ने सेंड्रोकोटस का तादात्म्य चंद्रगुप्त मौर्य के साथ स्थापित किया। चंद्रगुप्त मौर्य ने व्यापक विजय करके प्रथम अखिल भारतीय साम्राज्य की स्थापना की। चंद्रगुप्त का संरक्षक एवं विश्वसनीय सलाहकार कौटिल्य था। कौटिल्य को चाणक्य भी कहा जाता था और कौटिल्य का वास्तविक नाम विष्णुगुप्त था। चंद्रगुप्त मौर्य ने तत्कालीन यूनानी शासक सेल्यूकस निकेटर को पराजित किया। सेल्यूकस ने अपनी पुत्री हेलेना का विवाह चंद्रगुप्त के साथ कर दिया। चंद्रगुप्त मौर्य के विशाल साम्राज्य में काबुल, हेरात, कंधार, बलूचिस्तान, पंजाब, गंगा यमुना का दोआब, बिहार, बंगाल, गुजरात, विंध्य और कश्मीर का भूभाग भी सम्मिलित था। तो ये आपका चंद्रगुप्त मौर्य। चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में हम आपको अलग से भी वीडियो दिखाएंगे। वृद्धावस्था में चंद्रगुप्त मौर्य ने जैन मुनि भद्रबाहु से जैन धर्म की दीक्षा ली थी और श्रवण बेलगोला में दो सौ अट्ठानवे ईसा पूर्व में उपवास द्वारा अपना शरीर त्याग दिया था। ठीक है, ये हुआ आपका चंद्रगुप्त मौर्य। अगला शासक आता है बिंदुसार। बिंदुसार चंद्रगुप्त मौर्य का पुत्र था। इसकी इसकी माता का नाम दुर्धरा था। चंद्रगुप्त मौर्य की मृत्यु के बाद उसका पुत्र बिंदुसार दो सौ अट्ठानवे से दो सौ तिहत्तर ईसा पूर्व में उसका उत्तराधिकारी बना। ठीक है, यूनानी लेखक बिंदुसार को एमित्रोचेडस एमित्रोचेडस कहते थे, जबकि वायु पुराण में उसे मद्रसार और जैन ग्रंथों में उसे सिंहसेन कहा गया है। चीनी ग्रंथ फान्युएन चूलिन में उसे बिंदुपाल कहा गया है। बिंदुसार के राजदरबार में यूनानी शासक एंटियोकस प्रथम ने डायमेकस नामक व्यक्ति को राजदूत के रूप में नियुक्त किया। यह क्वेश्चन कई बार पूछ लेते हैं कि भाई डायमेकस है वह किसके काल में आया था, ठीक है ना, तो वो बिंदुसार के काल में। मिस्र नरेश फिलाडेल्फस टोलमी द्वितीय ने डियानीसियस नामक मिस्री राजदूत को बिंदुसार के राजदरबार में नियुक्त किया था। बिंदुसार की मृत्यु दो सौ तिहत्तर ईसा पूर्व में हुई।
अब अगला शासक आता है मौर्यकालीन शासक अशोक। अशोक मौर्य सम्राट बिंदुसार का पुत्र था। अशोक की माता का नाम सुभद्रांगी था। सुभद्रांगी चंपा के ब्राह्मण की कन्या थी। अशोक का वास्तविक राज्याभिषेक दो सौ उनहत्तर ईसा पूर्व में हुआ, जबकि उसने दो सौ तिहत्तर ईसा पूर्व में ही सत्ता पर कब्जा कर लिया था। ठीक है, राज्याभिषेक से पहले अशोक उज्जैन का राज्यपाल था। ये क्वेश्चन भी कई बार पूछते हैं कि भाई राज्याभिषेक से पहले अशोक कहाँ का राज्यपाल था? उज्जैन का। अपने राज्याभिषेक के आठवें वर्ष दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में अशोक ने कलिंग पर आक्रमण किया और उसे जीत लिया। कलिंग युद्ध में हुए व्यापक नरसंहार के बाद उसने बौद्ध धर्म स्वीकार कर लिया। इससे पहले वह ब्राह्मण मतानुयायी था। अशोक प्रथम शासक था जिसने अभिलेखों के माध्यम से प्रजा को संबोधित किया। ठीक है, इसकी प्रेरणा उसने ईरानी शासक दारा प्रथम से ली। ठीक है, अशोक के अभिलेखों में शाहबाज गढ़ी एवं मानसेहरा जो पाकिस्तान में के अभिलेख खरोष्टी लिपि में, तो शाहबाज गढ़ी एवं मानसेहरा के जो अभिलेख है वो खरोष्टी लिपि में। अशोक के तक्षशिला एवं लगमान अभिलेख आरमेइक एवं ग्रीक में उत्कीर्ण हैं। अशोक ने अपने शासनकाल के बीसवें वर्ष में लुम्बिनी की यात्रा की तथा लुम्बिनी को कर मुक्त कर दिया। अशोक ने अपनी प्रजा के नैतिक उत्थान के लिए जिन विचारों को प्रस्तुत किया था उसे उसके अभिलेखों में धम्म कहा गया है। तो धम्म किसे कहते हैं? अशोक ने अपनी प्रजा के नैतिक उत्थान के लिए जिन विचारों को प्रस्तुत किया था उसे ही अभिलेखों में धम्म कहा गया है। अशोक के समस्त शिलालेख, लघु शिलालेख, स्तंभ लेख एवं लघु स्तंभ लेख ब्राह्मी लिपि में उत्कीर्ण हैं। सर्वप्रथम अठारह ईस्वी में जेम्स प्रिंसेप ने अशोक के अभिलेखों को पढ़ने में सफलता प्राप्त की थी। अशोक के जौगढ़ स्थित तेरहवें शिलालेख में कलिंग की विजय, तृतीय बौद्ध संगीति, यवन राजाओं के जीवित होने का उल्लेख मिलता है। सम्राट अशोक का यरागुड़ी लघु शिलालेख संपूर्ण रूप से दुतरफा शैली में लिखा गया है। मौर्यकालीन अशोक सम्राट का नाम गुर्ज गुर्जरा, मास्की, नासिक तथा जूनागढ़ अभिलेखों में अंकित है। तो मौर्यकालीन अशोक सम्राट का नाम अशोक है, तो अशोक नाम है वह है गुर्जरा, मास्की, नास्की, जूनागढ़ अभिलेखों में अंकित है। धन्यवाद छात्रों हमारा वीडियो अंत तक देखने के लिए, और आप हमारे YouTube channel India old age को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद।